हेलो गाइस, आपके भी पास गाइस Realme C67 5G है या आपके पास realme का कोई भी डिवाइस हो तो फिर गाइस ये जो सेटिंग है सभी में अप्लाई होती है। मैं Realme C67 5G के मैं डेफिनेटली ये बता रहा हूँ क्योंकि इसमें ज़्यादा वर्क करेगा। तो फिर गाइस मैं इसे थ्री सेटिंग्स बताऊंगा, तो फिर इसको आप फॉलो कर लेते हो तो फिर डेफिनेटली आपको बैटरी में काफ़ी इंप्रूवमेंट देखने के लिए मिल सकता है। तो फिर सबसे पहले मैं आपको बता दूँ, आपका फ़ोन जल्द से जल्द ड्रेन हो जाता है। तो फिर गाइस दो सेटिंग्स आपको मतलब अप्लाई करना ही करना है। सबसे पहले आपको सेटिंग को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको गाइस आपका फ़ोन में ज़्यादातर लोकेशन ऑन रहता है। सबसे जो मेन कारण है वो लोकेशन की वजह से ही आपका जो फ़ोन है battery Drain होता है। मैं आपको लाइव करके दिखा रहा हूँ। आप बैटरी ऑप्शन में जब भी मैं फिर से गया गाइस, इसमें इशू क्या शो कर रहा है, टू इशू शो कर रहा है। पहले जब मैं फर्स्ट बैटरी ऑप्शन में आया कितना इशू शो कर रहा था, सिर्फ वन इशू शो कर रहा था। अभी वो कितना इशू शो कर रहा है, दो इशू शो कर रहा है। यस गाइस, एक मेन कारण है लोकेशन। अभी जितने भी ऐप्स आ रहे हैं मार्केट के अंदर और सारे ऐप्स मतलब ज़्यादातर सेटिंग्स में लोकेशन मतलब ऑन रहने में ही ओपन होता है, इसीलिए गाइस बैटरी जो ड्रेन हो रहा है बहुत ही ज़्यादा ड्रेन हो रहा है। और बैकग्राउंड्स पे रन वगैरह करता है, ज़्यादा बैकग्राउंड्स में रन वगैरह करता है। आप बैकग्राउंड ऐप को यूज़ भी नहीं कर रहे हो तब भी बैकग्राउंड में मतलब रन करता है। तो फिर realme ने एक सेटिंग लॉन्च किया है, वो app quick freeze. App quick freeze में आपको क्लिक करके आप जो भी सेट, जो भी ऐप आपको ज़्यादातर बैकग्राउंड में रन रहता है उसको आप बंद कर सकते हो। फिर आपको इसमें सेव पावर पे क्लिक करके आपको देख सकते हो लोकेशन में बहुत एक घंटा उससे ज़्यादा मतलब बैटरी चलेगा, आपको बंद कर देते हो। तो फिर इसको आप एक्सट्रीम में के सेव कर सकते हो। नेक्स्ट सेटिंग है गाइस, आपको एडिशनल सेटिंग में जाना है। एडिशनल सेटिंग के अंदर आपको मिलेगा एक प्रोसेस, यस गाइस एक मिलेगा आपको प्रोसेस मैनेजमेंट। प्रोसेस मैनेजमेंट में आपको क्लिक करके आपको बहुत सारी ऐप्स रन करते हुए मिलेंगे गाइस। इसको आपको डीप क्लीन कर देना है। डीप क्लीन करने के बाद आपको फिर से बैक आ जाना है। जितनी भी बैकग्राउंड्स के रैम के अंदर रन कर रहे थे वो सारे किल्ड हो चुके हैं। हेलो गाइस, मैं अभी एक ऐसे सेटिंग्स के बारे में बात करूं जो कोई भी आपको नहीं बताता है। गाइस ये मेरे पर्सनल ओपिनियन है। गाइस जितनी भी आप अपने सॉफ्टवेयर को अपडेट करते हो आपके फ़ोन के अंदर, उतना फ़ोन आपका स्लो होता जाता है। और गाइस आपका बैटरी जितना आपका सॉफ्टवेयर हाईली अमाउंट में मतलब एमबी के साइज से जीबी के साइज जब मतलब बढ़ता रहता है, तब आपका फ़ोन काफ़ी लोड पड़ जाता है आपका फ़ोन के अंदर। तब फ़ोन में जो बैकग्राउंड है काफ़ी रन करते रहते हैं। तो फिर जब काफ़ी भारी मतलब सॉफ्टवेयर को बात बात में आप अपडेट करते हो ना गाइस, आपका फ़ोन काफ़ी स्लो होने के साथ आपको बैटरी में भी काफ़ी इफेक्ट पड़ता है। इसलिए आपको ऑटो अपडेट ओवरनाइट इस ऑप्शन को आपको बंद करना ही करना है। और आपको डू नॉट अलाउ पे आपको जो सॉफ्ट मैंने अब जो सेटिंग में मैंने आपको दिखाया है गाइस, उस सेटिंग को आपको बंद कर देना है। ऑटो अपडेट ओवरनाइट आपको डू नॉट अलाउ में आपको क्लिक कर दूसरा जो सेटिंग है डू नॉट अलाउ पे आपको रख देना है। तो फिर गाइस जो सॉफ्टवेयर अपडेट करने के बाद आपका फ़ोन क्या होता है, मतलब बैटरी को ज़्यादा से ज़्यादा कंज्यूम करता है, इस आपका बैटरी इसलिए कम चलता है गाइस। आपको सॉफ्टवेयर अपडेट करने की कोई ज़रूरत नहीं है।